Miss Universe 2021 Harnaaz Sandhu का वन ईयर का कॉन्ट्रैक्ट miss universe के साथ खत्म हो चुका है और अब harnaaz sandhu हो सकता है कि फिल्म इंडस्ट्री में अपने करियर की शुरुआत करे, लेकिन करियर की शुरुआत से पहले ही harnaaz sandhu एक बहुत बड़ी controversy में फंस गई है और इस controversy के चलते उन्हें एक करोड़ का हर्जाना भी देना पड़ सकता है। क्या है harnaaz sandhu की ये controversy, किसके साथ खड़ी हुई है हरनाज की ये controversy, क्या है हरनाज की BIGGEST Fight इंडस्ट्री की एक नामी एक्ट्रेस के साथ, चलिए जानते हैं। harnaaz sandhu जब miss universe नहीं बनी थी तब वो पंजाबी फिल्मों में ट्राई कर रही थी। harnaaz sandhu ने लोकल लेवल के कई ब्यूटी पेजेंट्स में काम किया और इस दौरान मॉडलिंग करने के साथ-साथ वो रीजनल फिल्मों में भी काम कर रही थी। इसी दौरान एक्ट्रेस upasana Singh, जिन्हें हम कपिल शर्मा शो से भुआ के रूप में जानते हैं, भुआजी के रूप में फेमस हुई upasana Singh इस दौरान पंजाबी फिल्में बना रही थी और तभी upasana Singh की harnaaz sandhu से मुलाकात हुई और upasana Singh ने harnaaz sandhu को एक फिल्म ऑफर की। 2021 में ये फिल्म आई थी यारा दिया पून भरन, इस फिल्म का नाम था। और इस फिल्म में जब upasana Singh के साथ harnaaz sandhu ने काम किया तो सेम टाइम पर upasana Singh ने harnaaz sandhu को एक और फिल्म ऑफर कर दी। इस फिल्म से वो अपने बेटे नाहर को लॉन्च कर रही थी। फिल्म का नाम था बाईजी कुटनगे। इस फिल्म की काफी कुछ शूटिंग harnaaz sandhu पूरी कर चुकी थी। सेम टाइम पर harnaaz sandhu मिस इंडिया के लिए भी ट्राई कर रही थी। upasana Singh मुंबई में ही रहती है और harnaaz sandhu उनकी फिल्म में काम कर रही थी, तो इस दौरान upasana Singh ने harnaaz sandhu को मिस इंडिया के लिए मेंटोर करना शुरू कर दिया। इतना ही नहीं, रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी बात सामने आई है कि upasana Singh के घर पर ही harnaaz sandhu रहती थी, क्योंकि मुंबई में हरनाज ने अपने लिए अलग अकोमोडेशन नहीं लिया था और upasana Singh ने उन्हें अपनी बेटी की तरह रखा अपने ही फ्लैट में। और इस दौरान upasana Singh के बेटे नाहर के भी काफ़ी करीब आ गई थी harnaaz sandhu. खुद upasana Singh ने एक इंटरव्यू में कहा था कि harnaaz sandhu उनकी बेटी की तरह है और वो मेरे घर पर ही आती है। ग्लैमरस दुनिया के बारे में इनिशियल जो किसी को ग्रूम करना होता है वो मैंने हरनाज को किया और हरनाज मेरे साथ बहुत अच्छी रहती है, वो मेरे लिए घर पर राजमा चावल भी बनाती है। इसी बीच हरनाज जो रीजनल फिल्मों में काम कर रही थी, जो ब्यूटी पेजेंट्स के लिए तैयारी कर रही थी, उसकी किस्मत तब चमक जाती है जब वो miss universe कंपटीशन में जाती है और miss universe का खिताब जीत भी लाती है। ये इतनी बड़ी उपाधि थी कि खुद हरनाज ने भी नहीं सोचा होगा कि वो miss universe बन जाएगी। miss universe बनने के बाद upasana Singh ने कई जगह इंटरव्यूज दिए थे और कहा था कि हरनाज जो miss universe बनी है, मैं बहुत खुश हूँ। तो लोग ये जानने की कोशिश करने लगे कि आखिर upasana Singh harnaaz sandhu से कैसे रिलेटेड हैं और इन दोनों का क्या कनेक्शन है। तब पूरी बात upasana ने बताई थी कि वो मेरी फिल्म में काम कर रही है, मेरी बेटी की तरह है, मेरे घर में ही रहती है और upasana Singh ने तब ये भी कहा था कि हरनाज सिंह ने जब ये कंपटीशन जीता तो मेरी उससे बात हुई, वो बहुत खुश थी, वो रोई, मैं भी रोई और उसने प्रॉमिस किया कि जब भी इंडिया पहली बार आएगी वो मेरे घर ज़रूर आएगी। जहां upasana Singh ये सोच रही थी कि हरनाज उनकी बेटी की तरह है और वो एक खिताब जीती है, लेकिन उससे उसके नेचर में कोई फर्क नहीं आएगा। वहीं ग्लैमर की इस दुनिया में harnaaz sandhu की ऐसी एंट्री हुई कि इस एंट्री ने पिछली लाइफ भूलने पर मजबूर कर दिया। इतना अटेंशन, इतने लोग, इतने चाहने वाले, इतना बड़ा नाम, हर जगह एक टीम साथ जाती थी। Harnaaz top of the world थी। हरनाज miss universe बनकर इंडिया तो आई, लेकिन कभी भी upasana Singh के घर गई ही नहीं, क्योंकि वो अब miss universe थी। miss universe के एसोसिएशन वाले उनके स्केड्यूल को मेंटेन कर रहे थे। हरनाज जो इतने टाइम तक मुंबई में स्ट्रगल करने के दौरान upasana Singh के घर रह रही थी, वो miss universe बनकर जब पहली बार इंडिया आई तो मुंबई के 7 स्टार होटल सेंट रेगिस में उनका स्टे था। वो कहाँ upasana Singh के पास जाने वाली थी। और यहाँ से कहते हैं कि दोनों के बीच अनबन शुरू हो गई, क्योंकि इधर upasana Singh अपनी फिल्म की तैयारी कर रही थी और उधर harnaaz sandhu फिल्म के लिए टाइम नहीं दे रही थी। upasana Singh की फिल्म अभी थोड़ी और बननी बाकी थी, harnaaz sandhu का थोड़ा काम बाकी था और फिल्म के प्रमोशन में भी harnaaz sandhu होगी, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हरनाज ने upasana के साथ साइन किया था। upasana ने कई बार harnaaz sandhu को कॉल करने की कोशिश की, लेकिन harnaaz sandhu ने कभी भी upasana के कॉल्स का जवाब तक नहीं दिया। इसके बाद फाइनली 2022 में upasana Singh डायरेक्ट कोर्ट पहुंची, जहां पर उन्होंने harnaaz sandhu के खिलाफ Case फाइल किया। उन्होंने चीटिंग का Case किया। उन्होंने कहा कि किस तरह से हरनाज ने उनकी फिल्म को ख़त्म करने की कोशिश की है, ना फिल्म का काम पूरा किया, ना ही प्रमोशंस कर रही है। और ऐसे में उनकी फिल्म को लंबे समय तक उन्हें रोक कर रखना पड़ा, उसे डिले करना पड़ा और डिले करने का खर्चा उनके ऊपर आया है। 1 करोड़ रुपए का हर्जाना उन्होंने harnaaz sandhu से मांगा। इधर harnaaz sandhu के वकील ने भी एक स्टेटमेंट जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि harnaaz sandhu अभी दूसरे काम नहीं कर सकती है क्योंकि वो अब miss universe के साथ कॉन्ट्रैक्ट में है। ऐसे में 1 साल तक वो इसी कॉन्ट्रैक्ट में बंधी रहेगी और वो दूसरा काम नहीं उठाएंगी। इस पर upasana Singh का कहना था कि हमें harnaaz sandhu का ज़्यादा वक्त नहीं चाहिए था, हम बस इतना चाहते थे कि हरनाज अपनी पिक्चर्स या जो भी डालती है उसमें अपनी टीम का नाम लिखती है, तो ऐसे ही बाईजी कुट्टेंगे इस फिल्म का भी कुछ पोस्टर या अपने कुछ टीजर वगैरह डालती और उसमें फिल्म का नाम टैग करती ताकि प्रमोशन हो जाता। लेकिन हरनाज ने तो ऐसा नहीं किया। upasana ने ये तक कहा कि जिस हरनाज को मैंने सिखाया फिल्म इंडस्ट्री का तौर तरीका और ग्लैमरस इंडस्ट्री में एंट्री भी मेरी वजह से हुई, वो अब मेरा फ़ोन तक नहीं उठा रही है, वो बात तक नहीं कर रही है। तब जाकर upasana ने लीगल एक्शन लिया। upasana ने कहा कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन हरनाज ने मेरे लिए कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा। अभी लेटेस्ट खबर ये आई है कि जो Case upasana Singh ने harnaaz sandhu पर फाइल किया है, उस Case के तहत harnaaz sandhu और उनके साथ पंद्रह लोगों के खिलाफ ये Case किया है और एक करोड़ रुपए का हर्जाना upasana Singh ने मांगा है, क्योंकि harnaaz sandhu ने ना सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट तोड़ा है बल्कि फिल्म का प्रमोशन नहीं किया, फिल्म के कई पोर्शंस भी शूट नहीं किए। ऐसे में upasana Singh harnaaz sandhu को अब सीधे miss universe के स्टेज से कोर्ट ले आई है। कुछ ही दिनों में इस Case पर सुनवाई होनी है, तब harnaaz sandhu और जितने भी बाकी के लोग हैं उन सभी के लिखित में स्टेटमेंट लिए जाएंगे। और यही BIGGEST Fight है जिसके कारण मैंने आपको कहा था कि harnaaz sandhu की bollywood में एंट्री हो ना हो, लेकिन सबसे पहले controversy में उनकी एंट्री हो चुकी है। और हम सब जानते हैं कि bollywood और controversy पैरेलल चलता है। वेल, ये है upasana Singh और harnaaz sandhu के झगड़े की पूरी कहानी। आपको क्या लगता है इस झगड़े में कौन सही है? upasana Singh जिसके साथ हरनाज ने धोखा किया, या harnaaz sandhu जो इतने बड़े लेवल पर चली गई कि अब उसे आगे बढ़ना चाहिए, यही प्रैक्टिकलिटी कहती है।